नमस्कार, आज हम बात करेंगे कंगारू मदर केर जिस प्रकार कंगारू मादा अपने बच्चों को अपनी छाती से चिपका कर रखती हैं एव मिस्थन पान करवाती है ठीक उसी प्रकार अगर बच्चा 37 माह से पहले या फिर ढाई कीलो से कम बजन का जन लेता है तो हमें कंगारू मदर केर देना पूता है यह कैसे देते हैं तो हमें बच्चे को या तो माह या फिर बच्चा जो भी समाले उसे बच्चे को अपनी दोनों इस्थन के बीशमर यहाँ पर रखना चाहिए बच्चे का मुं एक तरफ होना चाहिए बच्चे एकदम सीधा एवं बच्चे की टांगे मेंड़क की तरफ चोड़ी एवं उपर होनी चाहिए बच्चे का पेट एवं मा का पेट चिपका हुआ होना चाहिए इसके क्या फाइदे होते हैं तो ऐसा करने से सबसे पहले तो मा एवं बच्चे के बीच में एक बॉंड बनता है बच्चा एवं मा एक साथ सास लेते हैं एवं दूद जादा बनता है सबसे महतुपुर्ण फायदा यह है कि यह एक प्रकार का इंक्यूबेटर अत्वा थर्मल प्रोटेक्शन देता है कंगारू मदर केर के बहुत सारे फायदे होते हैं इसको देने के लिए मा अपने संस्क्रती में जो भी कपड़े पहनती है वह आगे से थोड़े से खुले एवं बच्चे को टोपी एवं हातों में मोझे पेरों में मोझे पिना कर बच्चे और मा का तन चिपका देना चाहिए इस प्रकार से कंगारू मदर केर दी जाती है एवं इसके नेमने फायदे होते हैं धन्यवाद जय हिन जय भालत